नमस्कार, आप देख रहे हैं political panchayat, मैं हूं दशरथ सिंह। Rajasthan में 25 लोकसभा सीटों पर चुनाव हुआ है और अब 4 जून का सभी को इंतजार है कि 4 जून को आखिरकार क्या परिणाम आने वाला है। आज हम बात करें एक ऐसी लोकसभा सीट की जिस पर सभी की निगाहें लगातार रही हैं। dausa loksabha seat एक ऐसी सीट जिस पर सियासी चर्चा सबसे ज़्यादा रही। दो बड़े दिग्गज नेताओं की यहाँ पर प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। dausa loksabha seat 2008 में जब परिसम परिसीमन हुआ, पहला लोकसभा चुनाव निर्दलीय के रूप में डॉक्टर Kirodi Lal Meena ने जीता। उसके बाद हरीश मीणा BJP से चुने गए। पिछले चुनाव में जसकौर मीणा को मैदान में उतारा BJP ने और वो भी यहां से जीतकर लोकसभा पहुंच गई। बात करें यहां से पायलट परिवार की, तो पायलट परिवार यहां 5 बार सांसद रहा है। 3 बार Rajesh Pilot यहां से चुने गए। वहीं उपचुनाव में जो Rajesh Pilot की मौत हो गई थी एक सड़क दुर्घटना में, तब Rama Pilot यहां से चुनाव जीती। उसके बाद सचिन पायलट ने यहां से चुनाव लड़ा और वो पहली बार सांसद यहीं से बने। पायलट परिवार का काफ़ी प्रभाव इस लोकसभा सीट पर रहा है। इस लोकसभा सीट की बात करें तो इसमें मीणा, गुर्जर, ब्राह्मण और एससी की वोटिंग वोट प्रतिशत काफ़ी ज़्यादा है। इस चुनाव का समीकरण कुछ अलग है। इस चुनाव में कह सकते हैं कि जब परिणाम आएंगे तो कहीं ना कहीं चौंकाने वाले परिणाम आ सकते हैं। हम बात करें एक लोकसभा सीट की, तो यहाँ पर BJP ने कन्हैया लाल मीणा को मैदान में उतारा है, जो बस्सी से पूर्व विधायक रह चुके हैं। वहीं congress ने अपने मौजूदा विधायक dausa से विधायक मुरारी लाल मीणा को मैदान में उतारा है। मुरारी लाल मीणा यहाँ से 3 बार विधायक रह चुके हैं dausa विधानसभा से। पिछली बार उनकी पत्नी को टिकट दिया था सविता मीणा, वो जसकौर मीणा से पिछला चुनाव हार गई थी। उन्होंने अच्छा चुनाव पिछली बार भी लड़ा था, लेकिन इस बार की सियासी गणित कुछ अलग है। इस लोकसभा सीट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद रोड शो करने आए। अगर प्रधानमंत्री dausa जैसे शहर में लोकसभा सी, लोकसभा सीट पर रोड शो करते हैं तो एक बड़ी बात थी। डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के बयान लगातार चर्चाओं में रहे, जब उन्होंने कहा कि अगर ये सीट वो हार जाते हैं तो कहीं ना कहीं मंत्री पद से इस्तीफा दे देंगे। इसी बयान पर पलटवार करते हुए सचिन पायलट ने भी ये कहा कि किसी का इस लोकसभा सीट जीतने से किसी का कोई मंत्री पद या पद नहीं जाने वाला है। सचिन पायलट ने यहाँ पर पूरी ताकत झोंकी, लगातार प्रचार प्रसार किया, 4 से 5 सभाएं की, बांदीकुई, बस्सी, चाकसू, महवा और dausa वो विधानसभा थी जहां पर उन्होंने लगातार सभाएं की। पहले चरण में इस सीट पर मतदान हुआ और ग्रामीण इलाकों में जो बम्पर वोटिंग हुई उसका आकलन ये हो रहा है कि कहीं ना कहीं congress को इसका फायदा हो सकता है। dausa loksabha seat पर सचिन पायलट और पायलट परिवार का प्रभाव रहा है, वहीं डॉक्टर Kirodi Lal Meena का भी खासा प्रभाव है। अब देखना यह है कि दोनों की प्रतिष्ठा दांव पर है तो बाजी आखिरकार कौन मारता है। चर्चा इस बात पर भी है कि आखिरकार चार जून की गिनती उल्टी शुरू हो गई है तो क्या ये जो, जो सीट है वो अगर congress के खाते में चली गई तो क्या मंत्री पद से इस्तीफा देंगे डॉक्टर Kirodi Lal Meena, या फिर मुरारी लाल मीणा क्या फिर से इस चुनाव में मात खा सकते हैं, क्योंकि पिछली बार उनकी पत्नी मात खा चुकी है। लेकिन प्रोडिक्शन ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं dausa loksabha seat में congress इस वक्त आगे है और जब परिणाम आएंगे तब असली पता चलेगा कि आखिरकार कौन यहां से विजेता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से दोनों नेताओं ने प्रचार प्रसार किया, डॉक्टर Kirodi Lal Meena पहले तो काफ़ी सक्रियता में काफ़ी कम नजर आए, लेकिन उसके बाद जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रोड शो करने गए आए, उसके बाद उन्होंने कई जगह लगातार प्रचार प्रसार किया और यहाँ तक कि उनके बयान चर्चाओं में रहे। अब ये जो सीट है बड़ी हॉट सीट है, इस पर सभी की निगाहें बनी हुई हैं कि आखिरकार dausa loksabha seat में कौन बाजी मारेगा। लेकिन बात यही है कि dausa loksabha seat में इस वक्त congress आगे नजर आ रही है, लेकिन असली परिणाम चार जून को आएंगे और चार जून को क्या होता है इसका सभी को इंतजार है। आप सभी देखते रहिए political panchayat. नमस्कार।